आज सुबह 11 बजे हम बात करेंगे पीएम मोदी के प्रहार की। पीएम नरेंद्र मोदी ने एनआरसी, आरक्षण, मॉब लिंचिंग जैसे मुद्दों पर विपक्ष के हर सवाल का जवाब दिया है। न्यूज एजेंसी एएनआई को दिए खास इंटरव्यू में पीएम मोदी ने असम में एनआरसी के मुद्दे पर कहा कि किसी भी भारतीय को देश नहीं छोड़ना पड़ेगा। यही नहीं, पीएम ने भीड़ की हिंसा, महिला अपराधों पर भी अपनी चिंता जाहिर की है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने रोजगार को लेकर भी विपक्ष के आरोपों का जवाब दिया है। पीएम ने कहा है कि एक साल में उनकी सरकार ने युवाओं को 1 करोड़ रोजगार दिए हैं। लगातार रोजगार के मुद्दे को लेकर, बेरोजगारी के मुद्दे को लेकर विपक्ष सरकार को घेरता रहा है। अब पीएम मोदी ने कहा कि पिछले साल हमने 1 करोड़ युवाओं को नौकरी दी। तो लगभग हर वो मुद्दा जिस पर विपक्ष प्रधानमंत्री को घेर रहा था, बीजेपी को घेर रहा था, सरकार को घेर रहा था, उस मुद्दे का जवाब पीएम ने अपने इस इंटरव्यू में दिया है। और प्रधानमंत्री के इस इंटरव्यू पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ कांग्रेस पार्टी से आलोक शर्मा जुड़ गए हैं, साथ ही बीजेपी से हमारे साथ प्रेम शुक्ला जी जुड़ गए हैं। आप दोनों का बहुत बहुत स्वागत है। आपके पास मैं आऊंगी, लेकिन उससे पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के इंटरव्यू पर कांग्रेस की पहली प्रतिक्रिया आई है। कांग्रेस के नेता शकील अहमद ने रोजगार के मुद्दे पर प्रधानमंत्री मोदी की सफाई पर पलटवार करते हुए कहा है कि रोजगार का सर्वे 2016 में खत्म कर दिया गया ताकि लोगों को रोजगार के आंकड़े पता ना चल सके। तो ये बड़ा आरोप कांग्रेस पार्टी की तरफ से लगाया गया कि रोजगार के जो आंकड़े हैं वो पता ना चल पाए, इसके लिए जो सर्वे था वही खत्म कर दिया गया था 2016 में।
प्रधानमंत्री के इंटरव्यू पर प्रतिक्रिया देने के लिए मेरे साथ हैं कांग्रेस के वरिष्ठ नेता शकील अहमद। सर, प्रधानमंत्री ने एक एजेंसी को इंटरव्यू दिया है और तमाम विषयों पर बात की है, खास तौर पर उन विषयों पर जिनको लेकर आप लोग उनको घेरते हैं। सबसे अहम बात जो प्रधानमंत्री ने कही वो ये कही कि एनआरसी को लेकर चिंतित होने की जरूरत नहीं है, कोई भारतीय जो है वो बाहर नहीं किया जाएगा देश के। और ये भी कहा है कि जातिगत आरक्षण में बदलाव से संबंध में कोई विचार नहीं है, जैसा बार बार उनके आलोचक कहते हैं।
एनआरसी में अभी बीजेपी के एमएलए ने वहां प्रदर्शन किया है कि एनआरसी में जिन 40 लाख लोगों के नाम छोड़े गए हैं उसमें 22 से 25 लाख हिंदू समाज के लोग हैं। तो स्वाभाविक रूप से और प्रधानमंत्री और अमित शाह जी आसाम से बाहर लोगों को ये मैसेज देने की कोशिश कर रहे हैं कि उसमें अधिकांश मुस्लिम समाज के लोग हैं जो बांग्लादेश से आ रहे हैं, उनको हम निकालने की बात कर रहे हैं। तो अपने ही समर्थकों को ये धोखा देने का प्रयास कर रहे हैं।
रोजगार के मुद्दे पर भी प्रधानमंत्री ने बात अपनी कही है। उन्होंने कहा है कि 1 करोड़ रोजगार तो सिर्फ पिछले ही साल दिए हैं।
देखिए, प्रधानमंत्री ने सबसे जो बड़ा काम किया इस बार, जो गंदा काम किया एक तरह से, कि जो रोजगार का सर्वे हम लोगों ने 2010 में शुरू किया था यूपीए में, 2016 में उसको ख़त्म कर दिया कि न रहेगा बांस न रहेगी बजेगी बांसुरी, कि किसी को पता ही नहीं चलेगा कि कितने रोजगार नए हुए हैं और कितने लोग बेरोजगार हुए हैं।
तो आपने सुना शकील अहमद को, वो कह रहे हैं कि जो सर्वे होता था जिससे बेरोजगारी के मुद्दे का, वही खत्म कर दिया गया 2016 में, जिसकी शुरुआत 2010 में कांग्रेस पार्टी ने की थी। आइए जो प्रधानमंत्री ने इंटरव्यू दिया है उस पर एक एक करके सिलसिलेवार तरीके से हम बात करेंगे। हमारे साथ आलोक शर्मा भी हैं कांग्रेस पार्टी से, साथ ही प्रेम शुक्ला भी हैं। प्रेम शुक्ला, सबसे पहले मैं आपके पास आऊंगी। एनआरसी के मुद्दे पर प्रधानमंत्री ने सफाई दी और कहा कि देखिए कोई भी भारतीय देश के बाहर नहीं जाएगा, अभी मौका है, फाइनल ड्राफ्ट ये नहीं था। लेकिन सवाल ये कि शकील अहमद को आपने सुना, उन्होंने कहा कि इससे पहले ही 40 लाख लोगों को आप घुसपैठिया कह चुके हैं।
कि शकील अहमद और पूरी कांग्रेस पार्टी अल्पसंख्यक समुदाय के मन में भय व्याप्त करके 70 वर्षों की राजनीति करती रही है। ना कहीं प्रधानमंत्री ने, ना कहीं गृहमंत्री ने, ना किसी व्यक्ति ने कभी भी धर्म के आधार पर एनआरसी के ड्राफ्ट के संदर्भ में कोई बात रखी है। गृहमंत्री संसद के पटल पर, प्रधानमंत्री जी इंटरव्यू में, सारे जिम्मेदार लोग इस बारे में बात करते रहे कि ये फाइनल ड्राफ्ट नहीं है, इसमें से अभी भी आपको आपत्तियों का अवसर मिलेगा, आप अपनी आपत्तियां दर्ज करा सकते हैं। आपत्तियां दर्ज कराने के बाद भी ट्राइब्यूनल का आपके पास अवसर एक बार नहीं बारंबार कहा जा रहा है। किसी प्रकार की उसमें धार्मिक भेदभाव, भाषाई भेदभाव नहीं किया जाएगा, ये स्पष्ट कहा जा रहा है। एक भी भारतीय को हम जो है वो नागरिकता से वंचित नहीं करेंगे, उसको देश से बाहर नहीं निकालेंगे। लेकिन हम किसी घुसपैठिए को बर्दाश्त करने के लिए देश पर क्यों आपने दबाव बनाना चाहिए, स्पष्ट कहा जा रहा है। लेकिन चूंकि अल्पसंख्यक मतों का ध्रुवीकरण करके उसी पर वोट बैंक की राजनीति पिछले 10-70 वर्षों से की गई है, तो उनको लग रहा है कि हमारे जो हाथ में हमारा जो सबसे बड़ा मोहरा था वो छीना चला जा रहा है, तो बारंबार जो है उसका नगाड़ा पीट रहे हैं।
जी ठीक है, आप जो आरोप लगा रहे हैं उस पर मैं जवाब आलोक शर्मा से लूंगी। आलोक जी, प्रेम शुक्ला साफ कह रहे हैं कि एक बार फिर से ध्रुवीकरण की राजनीति करके आप अपना वोट बैंक बनाना चाहते हैं, इसीलिए इस तरह के बयान नेताओं की तरफ से आ रहे हैं आपकी।
देखिए, मैं समझता हूं शकील अहमद जी ने अभी बहुत स्पष्ट क्लियर कर दिया है कि उसमें सभी समाज के, सभी धर्मों के लोग हैं, सभी भाषाओं के, सभी एथनिक डाइवर्सिटी के लोग हैं, तो उसमें कहीं पर भी जाति और धर्म की कोई बात नहीं है। ना ये कांग्रेस वर्सेस बीजेपी है, ना ये हिंदू वर्सेस मुस्लिम है जिसको बीजेपी बार बार रंग दे रही है। हम बार बार कह रहे हैं कि एनआरसी हम लाए थे, हम उसके पक्ष में खड़े हैं और एनआरसी पे पहले भी 10 वर्षों में काम हुआ, ऐसा नहीं कि पिछले 6 वर्षों में 6 महीने में ही काम हो गया है। लेकिन अभी इतनी जल्दबाजी क्या थी आपके पास कि आप जिस तरह से 40 लाख लोगों को साइड में करके आपके स्वयं के एमएलए जो स्वयं हिंदू हैं, मैं अगर ये शब्द कहूं तो मुझे कहीं गुरेज नहीं है, उनको बाहर रखा गया।
आज तक घुसपैठ के ऊपर राजनीति करने वाले जरा ये जवाब दें कि पिछले 4.5 वर्ष में केवल 1800 बांग्लादेशी आपने भेजे वापस बांग्लादेश में, जबकि पिछले 10 वर्ष नहीं, हम नहीं ला रहे हैं।
फिर आप उसमें हिंदू क्यों कर रहे हैं? फिर आप उसमें हिंदू क्यों ला रहे हैं?
अभी किसने हिंदू मुस्लिम किसने शुरू किया? हम नहीं कर रहे हैं। मैं तो बार बार कह रहा हूं कि सभी एथनिक डाइवर्सिटी के लोग हैं, सभी धर्म के हैं, और ये विषय हिंदू मुस्लिम का है ही नहीं। भाजपा बार बार कह रही है, प्रवक्ता ने एक ही बात पर रट लगाया कि हम अपने वोट बैंक को साध रहे हैं। हम अपने वोट बैंक को नहीं साध रहे हैं। हम इनसे पूछना चाह रहे हैं कि पिछले 4.5 वर्षों में 1800 कुछ लोगों को आपने बांग्लादेश वापस भेजा, हमने पिछले 10 वर्षों में 82,000 लोगों को वापस भेजा बांग्लादेश में। आप केवल और केवल घुसपैठ के नाम पर राजनीति करते हैं। गुजरात का चुनाव होता है तो रोहिंग्या मुसलमान सामने आ जाते हैं।
ठीक है, मैं समझ गई आपकी बात।
हम पूछना चाहते हैं कितने रोहिंग्या मुसलमान वापस चले गए।
ये आरोप प्रेम शुक्ला लगातार कांग्रेस पार्टी के, एक मिनट आलोक जी, ये आरोप लगातार कांग्रेस पार्टी के नेताओं की तरफ से लगाया जा रहा है कि आलोक जी एक मिनट, आलोक जी एक मिनट, ठीक है ठीक है, जो आप कह रहे हैं उस पर मैं जवाब लेती हूँ।
हम पूछना चाहते हैं डिप्लोमेटिक लेवल पर मोदी साहब के पीएमओ ने कितनी चिट्ठियां बांग्लादेश की सरकार को लिखी हैं? एक भी नहीं है। केवल और केवल राजनीति करने का अलावा कुछ नहीं करते हैं लोग।
लगातार ये आरोप कांग्रेस पार्टी लगा रही है कि देखिए एनआरसी के मुद्दे पर जो 80% काम है वो तो कांग्रेस पार्टी ने किया, भले ही राजीव गांधी के समय से शुरू हुआ, फिर ऐसा नहीं कि मनमोहन सिंह सरकार की में वो रुक गया, वो तो आगे बढ़ता रहा। आपने तो सिर्फ सुप्रीम कोर्ट ने जो निर्देश दिए उस पर आपने काम किया, यानी कि 20% हिस्सा जो बाकी बचा उस पर आपने काम किया। इस पर आप क्या कहेंगे जिसपे आप अपनी पीठ लगातार थपथपा रहे हैं?
जी नहीं, मुझे <clears throat> मुझे कृपा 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 नहीं, कृपा करके मुझे बताइए कि एनआरसी का मुद्दा जो है इस देश में समस्या के तौर पर हुआ कब से? 1955 में आपकी सरकार थी तब ने आप एनआरसी लाने की बात की, 1972 में आपने डेट तय की, 1985 में आपने अकॉर्ड किया, आपको सुप्रीम कोर्ट ने 5 बार फटकारा, उसके बाद में आपने प्रक्रिया शुरू की 2005 में, 2014 तक आपने उसमें पहला ड्राफ्ट भी नहीं ला सके। हमने 2015 में काम शुरू किया, ड्राफ्ट पहला 2018 की जनवरी महीने में आ गया। आप दूसरी बात घुसपैठिए कर रहे हैं, 2 करोड़ घुसपैठिए आप 2004 में कह रहे थे कि घुस गए इस देश में, 2 करोड़ घुसपैठियों को आपने कब आइडेंटिफाई किया? और उसमें से 2 करोड़ में से आप 1800 डिपोर्ट करने की बात करके पीठ थपथपाना चाहते हैं। हम सारे लोगों को आइडेंटिफाई करके हमने रोहिंग्या में सारे रोहिंग्या को आइडेंटिफाई किया है और सबको हम डिपोर्ट करने की बात करते हैं।
ठीक है ठीक है,
रोहिंग्या को डिपोर्ट करने की हम जैसे बात करते हैं, संसद में रोहिंग्या के समर्थन में कौन खड़ा हो जाता है? पूरे देश में रोहिंग्या के समर्थन में नैरेटिव कौन क्रिएट करता है?
ठीक है ठीक है, आलोक शर्मा जवाब दीजिए इसका।
आप घुसपैठ 2 करोड़ घुसपैठ आपने कराई क्यों, होने क्यों दी? और हमने घुसपैठ रोका किसने?
एक मिनट
एकदम 100% घुसपैठ किसने रोका मुझे बताइए ना।
ज्योति जी,
आलोक शर्मा, ये
आपने तो क्लस्टर जो
देखिए, मैं समझता हूं कि
ठीक है, आ रही हूं,
बांग्लादेश और भारत के हैं
हमेशा से
ठीक है।
उसके
प्रेम शुक्ला जी,
भारतीय जनता पार्टी और उनके
अंदर जो है उसको कम से कम
घुसपैठ
प्रवक्ता
आइडेंटिफाई करना,
आपने कराई, उनको
हमेशा हमेशा हमेशा
कहां बांग्ला, आप सीमाएं भी
निकालने का काम बीजेपी कह
मिसलीड करते हैं।
डिमार्क नहीं कर सके थे।
रही है कि वो कर रहे हैं।
1985 से 90 तक किसकी सरकार थी? नहीं, बीजेपी, एक मिनट प्रवक्ता महोदय, प्रेम जी, प्रेम भाई मैं उत्तर देता हूं। 1985 से 90 किसकी सरकार थी? असम गण परिषद। सपोर्ट कौन कर रहा था? बीजेपी। 1996 से 2001 किसकी सरकार थी? बीजेपी और असम गण परिषद की ज्वाइंटली। 2001 से लेकर 2004 तक केंद्र में किसकी सरकार थी?
1985 सरकार को बीजेपी सपोर्ट कर रही थी। ये पहले सुधार तो लीजिए भी जानकारियां।
अटल बिहारी वाजपेयी जी की। 13 साल आपकी सरकार रही राज्य में। यहां पर आप कहते हैं हम बात कर रहे हैं, हम बात करते हैं, हम सबको बाहर भेजने की बात कर रहे हैं।
राज्य में कौन था तब, उसमें राज्य में कौन था?
हम पूछ रहे हैं 4.5 साल में आपने 1800 लोगों को भेजा, हमने 10 वर्षों में 82,000 लोगों को भेजा। आंकड़े को कंपेयर कर लीजिए ना। आप केवल राजनीति और राजनीति मत कीजिए। आज पूछना चाहता हूं कितने रोहिंग्या को आपने वापस भेज दिया?
नहीं, 2 करोड़ लोगों ने घुसपैठ किया, मुझे बता दीजिए घुसपैठ आज कौन कर रहा है?
कि एक को भी भेज पाए आप 4.5 साल में? बंगाल का चुनाव आता है तो आप बांग्लादेशी घुसपैठियों की बात करना शुरू कर देते हैं।
2 करोड़ लोगों का की घुसपैठ आपने स्वीकार की कि आपके कार्यकाल में हुई।
अब मैंने अभी बताया 14 साल आपकी सरकार रही है।
2 करोड़ लोगों की घुसपैठ हुई कैसे?
क्या असम गण परिषद के प्रफुल्ल मोहंता साहब ने नहीं कहा कि बहुत
इसलिए घुसपैठ हुई कि आपने सीमांकन ही नहीं
ठीक है सर,
अच्छा काम चल रहा है केंद्र
तय किया था। भारत बांग्लादेश
ठीक है, हम अगले मुद्दे
सरकार के माध्यम से?
की सीमा का निर्धारण
पे आगे बढ़ते हैं।
क्या राजीव गांधी जी के अकॉर्ड के बाद क्या आपके मुख्यमंत्री ने आसाम में यह नहीं कहा कि बहुत अच्छा काम चल रहा है?
आप 1971 से लेकर 2014 तक नहीं कर सके। ये अपराध किसका पकड़ा जाएगा?
मैं समझता हूं केवल भाषण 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 फुल है और बाकी सब कुछ गुल है।
ठीक है सर, ठीक है, ठीक है, ठीक है। आलोक जी, मेरा एक सवाल एनआरसी पर ही, फिर हम बाकी मुद्दों की बात करेंगे।
अरे भैया मुझे बताइए, 1950 भारतीय जनता पार्टी सरकार असम में कब आई?
प्रेम जी एक मिनट, प्रेम जी रुक जाइए सर, रुक जाइए सर, रुक जाइए। मुझे आलोक जी आप ये बताइए, आप प्रधानमंत्री ने कह दिया है, अब पीएम ने कह दिया है कि अब कोई भी भारतीय बाहर नहीं जाएगा, पीएम ने भरोसा दिया है देश को, तो पीएम के भरोसे पर आप भरोसा करेंगे?
जरूर
अब इस मुद्दे पर जिस तरह की राजनीति चल रही है कांग्रेस पार्टी की तरफ से, उस पर विराम लगेगा?
जी भाई साहब, हेलो जी भाई साहब,
आलोक जी
ज्योति जी, देखिए पीएम साहब ने 2014 में जो जो कहा, 2013 में इतने लंबे लंबे भाषण देकर जो जो कहा, उसमें से अगर एक भी चीज पूरी हुई होती तो हम प्रधानमंत्री महोदय के भाषण पर विश्वास करते। 15 लाख से लेकर आज तक जितने भाषण दिए सारे के सारे झूठ के पुलिंदा है।
ठीक है, जवाब मिल गया सर, जवाब मिल गया, जवाब मिल गया सर, जवाब मिल गया।
इसके अलावा कोई चीज है तो बता दीजिए।
ठीक है, अगले मुद्दे पे आते हैं, जवाब मिल गया मुझे आपका।
जो लोग कहते हैं कि जो बीजेपी से सवाल पूछे, जो लोग पूछे, बिल्कुल
आलोक जी रुक जाइए, आलोक जी मुद्दे बहुत सारे हैं, आलोक जी रुक जाइए, आलोक जी रुक जाइए, मुद्दे बहुत सारे। प्रेम शुक्ला जी के पास अभी चल, ठीक है, प्रेम शुक्ला जी के पास चलते हैं।
ओके।
सर, रोजगार का मुद्दा, पीएम ने कहा है कि 1 करोड़ रोजगार मिला है। पहले आलोक जी आपके पास आ जाती हूँ। हालांकि 1 करोड़ रोजगार दिया है युवाओं को एक साल के अंदर, पीएम ने इस बात का जिक्र किया, इस पर कांग्रेस पार्टी की तरफ से प्रतिक्रिया भी आई है, आप क्या कहेंगे? 1 करोड़ लोगों को रोजगार दिया है, कल भी राहुल गांधी ने कहा था कि रोजगार नहीं मिला, 450 लोगों को रोजगार प्रतिदिन मिल रहा है, अब इस पर क्या कहेंगे? साफ कर दिया पीएम ने तो।
देखिए, मैं समझता हूं कि प्रधानमंत्री महोदय ने जिस तरह से 2 करोड़ रोजगार का वायदा किया, उसके बाद अच्छे दिन का वायदा किया, जिस तरह से मुद्रा लोन की झूठ बोल बोल कर देश के अंदर प्रचार किया, मैं जानना चाहता हूं, बीजेपी के प्रवक्ता भी यहां पर हैं, एबीपी न्यूज ने बार बार रोजगार का मुद्दा उठाया, कौन सी वेबसाइट है जिसके ऊपर मुद्रा लोन के ऊपर मुद्रा का जो लोन दिया गया उसकी कोई लिस्ट है?
सर सिर्फ रोजगार पे आ जाइए।
एक प्रवक्ता कहते जाता है 5 करोड़ रोजगार दे दिए मुद्रा लोन में, एक कहता है 10 करोड़ दे दिए।
अच्छा,
मोदी जी ने 29 मई 2018 को कहा, नहीं, मैं रोजगार पर ही हूं।
हाँ
वो रोजगार को हमेशा से मुद्रा लोन से जोड़ते आ रहे हैं। आज मोदी जी ने एक और झूठ बोला है, मैं शब्द झूठ का इस्तेमाल कर रहा हूं। वो कह रहे हैं कि ईपीएफ के दो आंकड़े उन्होंने दिए, 45 लाख लोग उस महीने से उस महीने तक जुड़े और 70 लाख लोग पिछले एक साल में जुड़े। मैं पूछना चाहता हूं मोदी साहब, अभी तो आप पिछले एक साल से कह रहे हैं कि जो रोजगार का कैलकुलेशन का मेथड है वो गलत है, आज आपने कौन से मेथड से कैलकुलेट किया? क्या ईपीएफ में एक कर्मचारी जो 8वां या 9वां कर्मचारी बना, अभी तक ईपीएफ नंबर उस ऑर्गेनाइजेशन के पास नहीं था, अब उसने ऑर्गेनाइजेशन ने ईपीएफ नंबर ले लिया, तो क्या वो 9 के 9 लोग जो हैं, जो एक एडिशन के बाद ईपीएफ की कैटेगरी में आए, क्या वो सबके सब नए रोजगार सृजन के उसमें आ जाएंगे दायरे में?
ठीक है, ठीक है, ठीक है।
मैं समझता हूं नहीं।
प्रेम शुक्ला जी, प्रधानमंत्री के कहे पर कांग्रेस पार्टी को यकीन नहीं है कि 1 करोड़ लोगों को रोजगार मिला।
आंकड़े क्या बोलते हैं? यूपीएससी 2014 में 1268 वैकेंसी थी, 2018 में 768 है।
आलोक शर्मा को, ठीक है,
एसएससी 36,000 से 14,000 पर है।
ठीक है, आलोक शर्मा जी, आलोक शर्मा जी, बहुत सारे मुद्दे हैं।
बैंकिंग सेक्टर 60% की गिरावट है। पुलिस डिपार्टमेंट 50% की डिपार्टमेंट है।
आलोक शर्मा जी थम जाइए, रुक जाइए। प्रेम शुक्ला जी, कांग्रेस पार्टी को, मेरे को जवाब लेने दीजिए सर, जवाब लेने दीजिए, ऐसे बोलेंगे तो कैसे पूछूंगी मैं, जवाब लेने दीजिए।
2016 में जिन लोगों ने टेस्ट क्वालिफाई किया एसएससी का, आज तक वो ज्वाइन नहीं कर पाए हैं।
प्रेम शुक्ला जी, कांग्रेस पार्टी को यकीन नहीं है कि प्रधानमंत्री जो कह रहे हैं वो सही कह रहे हैं 1 करोड़ नौकरी देने के मामले में।
जी देखिए, प्रधानमंत्री जी ने बहुत तार्किक ढंग से किस तरह से जो है, जब विकास बढ़ रहा है, जब आप संसाधन विकास हो रहा है, जब सड़कों के निर्माण में तीव्र गति आ रही है, जब नई मोबाइल कंपनियां दो मोबाइल कंपनियों से 100 से अधिक मोबाइल कंपनियां खुल रही हैं, जब आपका विकास की गति बढ़ेगी तो रोजगार उसके समानुपात में बढ़ेगा। और प्रधानमंत्री जी जब ऑटोमोबाइल का निर्माण हो, ऑटोमोबाइल नए खरीदे जाएंगे तो उसमें रोजगार का, तो रोजगार निर्माण के संदर्भ में प्रधानमंत्री जी ने तार्किक ढंग से सारे पक्ष रखे हैं। लेकिन जिनको जो है प्रधानमंत्री जी की हर बात जो है स्वीकारना ही नहीं है, जिन्होंने जो इस देश में विकास जो है कभी भी रोजगार परक विकास का संकल्पना ही नहीं की, ऐसे लोग जो है प्रधानमंत्री जी के जो तार्किक ढंग से जो सही आंकड़े हैं प्रधानमंत्री जी ने पेश किए हैं उन जी जी
क्या हम सेक्टर वाइज आने वाले दिनों में, प्रेम शुक्ला मेरा सवाल सुनिए, प्रेम शुक्ला जी मेरा सवाल सुनिए, किस सेक्टर में कितनी नौकरियां गई हैं, क्या हम भविष्य में सेक्टर वाइज उन आंकड़ों की उम्मीद कर सकते हैं?
ज्योति
देखिए, प्रधानमंत्री जी ने तो संसद के अपने वक्तव्य में जो है किस सेक्टर में किस तरह से ग्रोथ हुआ है, किस तरह से वहां रोजगार का सृजन हुआ है, संसद के वक्तव्य में अपने बहुत स्पष्ट ढंग से इसको जो है पेश किया था। आज भी उनका जो साक्षात्कार है उसमें आलोक जी से आग्रह करूंगा कि कृपा करके उस साक्षात्कार को ठीक से पढ़ लें, उनके मन की शंकाएं खत्म हो जाएंगी।
जी मैं उत्तर दूंगा।
ठीक है,
लेकिन चूंकि कांग्रेस के प्रवक्ता और कांग्रेस को जो है हर चीज पर जो है, चूंकि इन्होंने अपनी विफलताओं को जो है दूसरे की सफलताओं को भी अपनी विफलताओं के कारण अस्वीकार करने की उनकी अपनी आदत है, इसलिए उनका अभ्यास है, विपक्ष है, वो इस तरह की बातें कर सकते हैं।
ठीक है, मैं जवाब लेती हूँ। आलोक जी बहुत संक्षिप्त में जवाब दीजिएगा। ठीक है आलोक जी, बहुत संक्षिप्त में जवाब चाहिए आपका।
लेकिन प्रधानमंत्री जी ने तार्किक ढंग से हर मुद्दे का उत्तर दिया है।
ठीक है, ठीक है प्रेम जी। आलोक जी,
देखिए, मैं समझता हूं गडकरी जी का बयान जो है, ज्योति जी, गडकरी जी का बयान जो है अपने आप में सब कुछ कह रहा है। 24 लाख लोग जो हैं, जो पद खाली पड़े हैं, उसके ऊपर कोई उत्तर नहीं है। मैंने अभी यूपीएससी के, एसएससी के, बैंकिंग सेक्टर के, पुलिस डिपार्टमेंट के और कॉर्पोरेशंस के आंकड़े आपके सामने पढ़े, किस तरह से 2014 से लगातार गिर रहा है ग्राफ ये। और मनरेगा में, जिसको हमारा जीता जागता स्मारक विफलता का कहा था मोदी जी ने पार्लियामेंट में खड़े होकर, उसमें 46% रजिस्ट्रेशन बढ़े हैं। और ये काम सबसे ज्यादा कब हुआ है? नोटबंदी के बाद तमाम स्मॉल सेक्टर जो इंडस्ट्रीज हैं वो बंद हुई हैं।
ठीक है,
अनऑर्गेनाइज सेक्टर 6% है हिंदुस्तान के अंदर, जिसकी मोदी जी बात कर रहे हैं, उस 6% में गिरावट आई है, तो 94% में अनऑर्गेनाइज सेक्टर में कैसे इंप्रूवमेंट हो सकती है, मोदी जी समझाएं। कौन सा मोदीनॉमिक्स है ये? Steel industry, cement industry, automobile industry सब डाउन है। हाँ, इतना जरूर है कि पकौड़े और पान बेचने वालों को अगर आप जोड़ना चाहते हैं उसमें, तो जरूर यह आंकड़ा कुछ भी हो सकता है।
ठीक है सर, ठीक है, ठीक है, आप लोगों को भरोसा नहीं, आप लोगों को लगता है कि
अभी मोदी जी ने कहा कि मुद्रा लोन की योजना में 12 करोड़ बेनिफिशियरी हैं।
ठीक है, ठीक है, ठीक है सर, चलो यहां तो आपको भरोसा नहीं है, यहां तो भरोसा नहीं है।
आज कमाल कर रहे हैं, आज आप 1 करोड़ पे आ गए 12 करोड़ से।
सुनिए सुनिए, बात सुनिए सर, बात सुनिए सर, इस पे तो आपको भरोसा नहीं है।
मोदी जी अपनी बात पर टिकिए, आपने क्या कहा था 29 मई को?
लिंचिंग के मामले पर भी पीएम ने जवाब दिया है। पीएम ने कहा कि ये घटनाएं जो हैं ये दुर्भाग्यपूर्ण है, इसके पीछे मंशा कोई भी हो, मैं इसकी कड़े शब्दों में निंदा करता हूं। और इस मामले में लगातार कांग्रेस पार्टी और विपक्षी पार्टियां प्रधानमंत्री मोदी की चुप्पी पर सवाल उठाती आई हैं। इस पर क्या कहेगी कांग्रेस पार्टी?
देखिए, मोदी साहब ने पिछले 4 वर्षों में 4 बार कहा है गौरक्षकों के ऊपर, मॉब लिंचिंग के ऊपर, लेकिन क्या वो घटनाएं कम हुई हैं? National Bureau of Crime Records का आंकड़ा कह रहा है कि वो घटनाएं लगातार बढ़ी। एक फास्ट ट्रैक कोर्ट बनाई हो मॉब लिंचिंग के लिए किसी भी राज्य की सरकार ने, केंद्र की सरकार ने, तो हम मोदी जी के भाषण पर कहीं पर विश्वास करेंगे। दुर्भाग्य है कि जिन्होंने रामजादे और दूसरे शब्दों का इस्तेमाल किया, समाज में विभाजन का काम किया, गौ हत्या के नाम पर जिस तरह से भय का माहौल पैदा करने का प्रयास किया, उनको प्रमोशन दी गई। किस तरह के बयान वो अलवर के जो विधायक हैं उन्होंने दिए हैं राजस्थान में, पूरे देश ने देखा है, और वो आज भी इस तरह के बयान दे रहे हैं।
ठीक है, आपके सर वक्त ज्यादा नहीं है आपके सवाल पे, सर वक्त ज्यादा नहीं है आपके सवाल पे मैं जरा प्रेम शुक्ला से जवाब ले लेती हूँ। प्रेम जी, सीधे तौर पर आलोक शर्मा ये कहते हुए कि देखिए आलोचना से कुछ नहीं होगा, कदम उठाना होगा, आप
मुद्दे की बात यह है कि मोदी जी के हाथ
जी
कुछ करते हुए भी तो दिखिए।
नहीं, निश्चित तौर पर देखिए, मॉब लिंचिंग के संदर्भ में जितने भी जो है, जहां भी घटनाएं हुई उन घटनाओं में तीव्र गति से कार्रवाइयां हुई हैं। कहीं भी ऐसी स्थिति, और आप इनके जमाने की मॉब लिंचिंग देख लीजिए कि 1984 की 10,000 लोगों का नरसंहार कर दिया और कोई कार्रवाई नहीं हुई।
4.5 साल में 143 घटनाएं हुई, एक आदमी को किसी तरह की सजा नहीं मिली।
मुझे बताइए, आज दिन तक 1984 से 2018 तक कोई कार्रवाई नहीं।
143 घटनाओं में एक आदमी को किसी एंगल से, कोई किसी एंगल से कहीं पर किसी कोर्ट ने उनको
और आदरणीय प्रधानमंत्री जी के इंटरव्यू में साफ शब्दों में उन्होंने कहा है कि जहां भी मॉब लिंचिंग की कहीं भी कोई घटना हुई, उस
ठीक है,
दोषी नहीं ठहराया।
घटना में जो कोई दोषी है
ये इनका रिकॉर्ड है।
ठीक है,
उन दोषियों के खिलाफ जो कानूनी कार्रवाई होनी चाहिए
इंटरव्यू भाषण, इंटरव्यू भाषण,
ठीक है, लेकिन
तीव्र गति से कार्रवाई हुई है।
इंटरव्यू भाषण, इसके आगे भी
ये भी सच्चाई
हर
देश जाएगा
है, मॉब लिंचिंग में
घटना में
कि नहीं?
संलिप्त
कार्रवाई हुई है।
डिलीवरी
और
लोगों को माला पहनाने
जीरो है
दूसरी तरफ जो
की
भाषण।
है।
फुल है।
लिए आपके मंत्री जाते हैं, आपके नेता जाते हैं।
अरे सुन तो लीजिए भाई आलोक जी, आप 1984 से लेकर 2018 तक आपने 10,000
खैर सर, वक्त मेरे पास बहुत ज्यादा नहीं है सर, वक्त नहीं है मेरे पास,
4.5 साल में
सीटों पे
वक्त की बेहद कमी है,
एक कोई एक घटना बता
नरसंहार रोके।
वक्त की बेहद कमी है।
दीजिए।
आप दोनों मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया। प्रेम शुक्ला हमारे साथ बीजेपी से जुड़े हुए थे, साथ ही आलोक शर्मा हमारे साथ कांग्रेस पार्टी से जुड़े हुए थे। आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया।
ये है ABP News, आपको रखे आगे।